Good morning all of you, I am Ashutosh and welcome to our Ashutosh Technical Expert YouTube channel. आज मेरे पास आई है सैमसंग की 32 इंच चाइना एलईडी टीवी और इस एलईडी टीवी में प्रॉब्लम क्या है वो मैं आपको सबसे पहले चेक करवा देता हूँ। तो मैं इस पावर केबल को लगाता हूँ बिजली के बोर्ड में। मैंने पावर केबल को बिजली के बोर्ड में लगा दिया है। अब मैं इस एलईडी टीवी को रिमोट से ऑन करूंगा और आपको प्रॉब्लम को दिखाऊंगा। तो जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, एलईडी टीवी रिमोट से ऑन हो चुकी है और आप डिस्प्ले पर देख पा रहे हैं इस तरह के वर्टिकल बार आ रहे हैं। तो जैसे कि आप एलईडी टीवी की स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये बिल्कुल वर्टिकल फिक्स लाइन आई हुई है और इस वर्टिकल फिक्स लाइन के पीछे एक वर्टिकल बार भी मूवमेंट कर रहा है। तो आप प्रॉब्लम को थोड़ा ध्यान से देखिए, उसे समझने की कोशिश कीजिए और थोड़ा इंतज़ार कीजिए। वर्टिकल बार जो मूवमेंट कर रहा है वो इस लाइन के पीछे से लेफ्ट साइड में को निकल कर आएगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, वर्टिकल मूवमेंट बार लाइन के पीछे दिख रहा है। ये जो आप देख पा रहे हैं यही वो वर्टिकल बार जो है मूवमेंट कर रहा है, जो कि नो सिग्नल है। और आप ये एलईडी टीवी की स्क्रीन पर जो वर्टिकल बार मूवमेंट करते हुए देख पा रहे हैं, ये बहुत ही ज़्यादा स्लो है। तो मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट करके आपको वर्टिकल बार को जो मूवमेंट कर रहा है उसे थोड़ा साफ-साफ दिखाने की कोशिश करता हूँ। मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दिया है और आप ध्यान से देखिए, वर्टिकल बार जो है मूवमेंट कर रहा है, जो कि एवी पर जो नो सिग्नल आता है वो वही बार है, क्योंकि पिक्चर नहीं बन रही है इसलिए वर्टिकल बार मूवमेंट कर रहा है। और ये जो आप प्रॉब्लम को देख पा रहे हैं एलईडी टीवी की स्क्रीन पर, ये दोनों प्रॉब्लम अलग-अलग हैं। एक तो वर्टिकल बार जो है मूवमेंट कर रहा है जो कि नो सिग्नल बार है, और दूसरा जो लाइनें आ रही है बहुत सारी जो आपको अलग ही लेफ्ट साइड में दिखाई दे रही है जो कि बिल्कुल फिक्स है, ये अलग प्रॉब्लम है। और ये दोनों प्रॉब्लम वर्टिकल बार मूवमेंट और वर्टिकल फिक्स लाइन, वैसे तो ये दोनों प्रॉब्लम अलग-अलग सेक्शन से है, लेकिन यह दोनों प्रॉब्लम डिस्प्ले से ही है। तो अपने एक्सपीरियंस के अनुसार मुझे तो ये कंफर्म हो चुका है, ये दोनों प्रॉब्लम वैसे तो डिस्प्ले से ही है, लेकिन दोनों प्रॉब्लम अलग-अलग सेक्शन से है। लेकिन सवाल मन में अब यहाँ पर ये आता है कि क्या इस तरह की प्रॉब्लम जो पैनल में आती है, क्या ये प्रॉब्लम रिपेयर हो पाती है या नहीं। तो आज हम इसी प्रॉब्लम को रिपेयर करने की कोशिश करेंगे और देखते हैं ये प्रॉब्लम रिपेयर होगा या नहीं। तो इसके बारे में जानने के लिए आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिए। तो सबसे पहले पैनल के सभी वोल्टेज को एक एक करके चेक कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, जो बोर्ड से आउटपुट हो रही है वो है 12 वोल्ट, जो कि बिल्कुल ओके है। अब चेक करते हैं पैनल पर, जो कि एल केबल के द्वारा 12 वोल्ट आ रहे हैं। अब कोयल पर चेक करते हैं, जो कि 12 वोल्ट बिल्कुल ओके है। अब चेक करते हैं वीजीएल वोल्टेज, जो कि माइनस फाइव पॉइंट नाइन वोल्टेज है, जो कि ओके है।
अब चेक करते हैं यहाँ पर वीकॉम वोल्टेज जो कि बिल्कुल ओके है। अब चेक करते हैं वीजीएच वोल्टेज को, जो कि है थर्टी पॉइंट टू वोल्ट, जो कि बिल्कुल ओके है। अब चेक कर लेते हैं वीसीसी वोल्टेज को, जो कि होना चाहिए थ्री पॉइंट थ्री। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं डिजिटल मल्टीमीटर की स्क्रीन पर थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट दिखा रहा है यहाँ पर, यानी हमारे ये भी वोल्ट बिल्कुल ओके है। तो लगभग यहाँ पर हमारे सभी वोल्टेज ओके है। तो अब मैं एलईडी टीवी के फ्रंट कवर को ओपन कर लेता हूँ और इस एलईडी टीवी को फिर से आपको एक बार और चेक करवा देता हूँ। अभी भी यह एलईडी टीवी उसी कंडीशन में है जिस कंडीशन में मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाई थी। रिमोट से ऑन करते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं एलईडी टीवी ऑन हो चुका है और यह एलईडी टीवी अभी भी उसी कंडीशन में है। तो अब हम इस एलईडी टीवी के साइड कोफ को देखेंगे, उसका क्या नंबर है और उस पर वर्क करेंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने एलईडी टीवी के फ्रंट कवर को ओपन कर लिया है। तो मैं एलईडी टीवी की साइड कोफ पर कुछ इस तरह से टेपिंग को लगा दूंगा और उसके बाद एक एक करके साइड कोफ पर सभी वोल्टेज को चेक करेंगे और देखेंगे कौन सा वोल्टेज इन साइड कोफ पर मिसिंग है जिसकी वजह से वह वर्टिकल बार मूवमेंट कर रहा है और कौन-कौन से वोल्टेज आ रहे हैं। तो मैंने इन साइड कोफ के डेटा शीट को निकालकर वोल्टेज को चेक किया है तो मुझे यहाँ पर वीजीएल वोल्टेज मिसिंग मिला है, जो कि 5.9 वोल्ट हमने स्टार्टिंग में चेक किया था। और सभी वोल्टेज जो कि वीजीएच, वीकॉम, जो कि बाकी सभी वोल्टेज है यहाँ पर बिल्कुल ओके है। तो अब मैं इस एलईडी टीवी की साइड कोप के ऊपर से टेपिंग को हटाकर एलईडी टीवी के डिस्प्ले के ऊपर फ्रंट कवर को लगाकर एलईडी टीवी को पलट लेता हूँ और सावधानी से रख लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने एलईडी टीवी को पलटकर सावधानी से रख लिया है। तो इस एलईडी टीवी के पैनल के साइड कोफ के डेटा शीट के अनुसार हमें साइड कोफ पर वीजीएल वोल्टेज मिसिंग मिला है। तो अब मैं पैनल के ऊपर वीजीएल वोल्टेज को चेक करके एक बारीक वायर को साइड कोफ पर वीजीएल वोल्टेज जहां पर मिसिंग है वहां पर जंपर कर दूंगा। तो जैसे कि आप डिजिटल मल्टीमीटर की स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, डिजिटल मल्टीमीटर की स्क्रीन पर minus five point eight nine voltage show हो रहे हैं, जो कि वीजीएल वोल्टेज है और हमें वीजीएल वोल्टेज पैनल पर मिल चुके हैं और मैंने आपको यह वोल्टेज स्टार्टिंग में भी चेक करवाए थे। और मैं एक बार आपको स्केलर पीसीबी पर जूम करके दिखा देता हूँ वीजीएल वोल्टेज का पॉइंट कहाँ पर है। और मैं कोशिश करता हूँ आपको थोड़ा अच्छी तरह दिखाने की। ये जो आप सामने देख पा रहे हैं ये ही वीजीएल का पॉइंट है। यहाँ पर minus five point eight nine voltage आ रहे हैं, जो कि वीजीएल वोल्टेज है। तो अब मैं स्केलर पीसीबी पर इस बारीक वायर को सोल्डिंग करूंगा, जिसे हम जंपर वायर भी कहते हैं।
थोड़ा पेस्ट को लगाकर वायर को अच्छी तरह सोल्डिंग करते हैं। और यदि आप भी इस तरह की वायर को सोल्डिंग कर रहे हैं तो कोशिश करें आप बारीक बिट का सोल्डिंग आयरन इस्तेमाल करें जो कि 15 वाट या फिर 25 वाट का हो। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्केलर पीसी पर हमारा जंपर वायर सोल्डिंग हो चुका है। तो अब जंपर वायर को दूसरी तरफ से साइड कोफ के प्रिंट पर सोल्डिंग कर देते हैं जहाँ पर विजुअल वोल्टेज मिसिंग है। और यदि आप भी इस वीडियो को देखने के बाद साइड कोफ के प्रिंट पर जंपर करके इस तरह की प्रॉब्लम को रिपेयर करना चाहते हैं तो कृपया बहुत ही सावधानी से और बहुत ही तसल्ली से करें और कोशिश करें बारीक से बारीक बिट वाले सोल्डिंग आयरन को इस्तेमाल करने की, नहीं तो थोड़ी सी लापरवाही के कारण आपका यह बनता हुआ काम बिगड़ सकता है और यह काम और ज़्यादा बढ़ सकता है। तो जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मैंने साइड को पर जंपर वायर को बहुत ही अच्छी तरह सोल्डिंग कर दिया है। तो अब फाइनली एलईडी टीवी के रिजल्ट को चेक करते हैं, हमारा रिजल्ट क्या आया है। रिमोट से ऑन करते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह एलईडी टीवी ऑन हो चुकी है और सैमसंग का लोगो स्क्रीन पर आ चुका है। यानी यह एलईडी टीवी तो चालू हो चुकी है, लेकिन अभी भी यहाँ पर वर्टिकल जो लाइन है ये भी अभी भी यहाँ पर बनी हुई है। और अब बात करते हैं इन वर्टिकल लाइन के बारे में, ये वर्टिकल लाइन कैसे ठीक होगी। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस पैनल में जो ये वर्टिकल लाइन आई हुई है जो कि बिल्कुल फिक्स है, ये वर्टिकल लाइन रिपेयर नहीं होगी। क्यों रिपेयर नहीं होगी? क्योंकि यह वर्टिकल लाइन ग्लास के ट्रैक शॉर्ट होने की वजह से है, ना कि कोफ की वजह से। यदि यह फॉल्ट कोफ की वजह से होता तो बॉन्डिंग मशीन से कोफ चेंज करके वर्टिकल लाइन को ठीक किया जा सकता है। और एज ए प्रूफ के लिए मैं अंगूठे से कोफ को दबाकर दिखा रहा हूँ और आप देख पा रहे हैं वर्टिकल लाइन में कोई भी हलचल नहीं हो रही है। और यदि कोफ को कुछ इस तरीके से दबाने के बाद वर्टिकल लाइनों में थोड़ी भी हलचल होती तो यह पैनल बॉन्डिंग मशीन से बिना रिपेयर हुए वापस नहीं आता। क्योंकि मैं इस पैनल को बॉन्डिंग मशीन पर लेकर गया था और बॉन्डिंग मशीन से नया कोफ डालने के बाद भी यह वर्टिकल लाइनें नहीं गई। जितनी वर्टिकल लाइन आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं उतनी वर्टिकल लाइन बॉन्डिंग मशीन से नया कोफ डालने के बाद भी दिखाई दे रही थी। लेकिन इस पैनल की साइड कोफ पर विजुअल वोल्टेज मिसिंग होने के कारण वर्टिकल बार मूवमेंट वाली जो प्रॉब्लम थी वह तो बिल्कुल ठीक हो चुकी है, लेकिन अफसोस ग्लास के ट्रैक शॉर्ट होने की वजह से वर्टिकल लाइनें ठीक नहीं हो सकी। तो यह था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा यह वीडियो समझ आया होगा।